लोकसभा चुनाव खत्म हो गए हैं नतीजा आ गया है नई सरकार ने कामकाज भी शुरू कर दिया है इस बीच पीम ने अपने सोशल मीडिया एक्स हैंडल में अपना डीपी चेंज करने के साथ ही अपनी कवर फोटो भी बदल ली है इसी के साथ उन्होंने एक पोस्ट भी ल अपने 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 सोशल मीडिया हैंडल पर अपने नाम के बाद मोदी का परिवार यह लाइन जोड ली थी अब खुद पीएम मोदी ने अपने सभी समर्थकों को मोदी का परिवार टैक को सोशल मीडिया प्रोफाइल से हटाने के लिए कहा है देखे उन्होंने अपनी पोस्ट में क्या लिखा वे लिखते हैं लोगसबा चुनाव अभ्यान के दौरान पूरे भारत में लोगों ने मेरे प्रती सने के प्रतीक के रूप में अपने सोशल मीडिया पर मोदी का परिवार जोड़ा इससे मुझे बहुत तागत मिली भारत की जन्ता ने NDA को लगातार तीसरी बार भहुमत दिया है जो एक तरह का रिकॉर्ड है और हमें अपने देश की भलाई के लिए काम करते रहने का जनादेश दिया है हम सभी के एक परिवार होने का सन्देश प्रभावी ढंग से दिये जाने के बाद मैं एक बार फिर भारत के लोगों का धन्यवाद देता हूँ और अनुरोद करता हूँ कि अब आप अपनी सोशल मीडिया संपत्यों से मोदी का परिवार हटा दे लेकिन इससे दिखने वाला नाम भले ही बदल सकता है लेकिन भारत की प्रगती के लिए प्रयासरत एक परिवार के रूप में हमारा बंधन मजबूत और अटूट बना हुआ है तो ये है पीम मोदी की पोस्ट जो उनों ने लिखी है सोशल मीडिया हैंडल एक्सपर अब आप चलते चलते ये भी जरूर जान लीजिए कि मोदी का परिवार नाम की जो ये मुहीम है ये शुरू क्यों हुई थी दरसल इसकी वजह था एक बयान लोगसभा चुनाफ के दौरान आर्जेटी प्रमुक लालू परिसाद यादव ने पीम मोदी के परिवार को लेकर एक बयान दिया था इसके बाद लालू परिसाद यादव के बयान के विरोध और पीम मोदी के समर्थन में बीजेपी समर्दकों ने अपने एक्स अकाउंट पर बायो को बदल दिया और अपने नाम के बाद मोदी का परिवार जोड़ दिया था अब पिये मोदी ने इस टैग लाइन को हटाने के लिए कहा है अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक जरूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पाने के ले बैल आइकन भी तबा दे खान तक खाना है तो उगाना है